हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक बार फिर आपके अपने YouTube channel exam elite zone में। आज हम लोग इस वीडियो में ALP technician 2018 के पेपर को आज हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं, जो कि हमारा पेपर डेट है 14 अगस्त 2018 के थर्ड शिफ्ट का पेपर है। इसके हम लोग math plus reasoning, math plus reasoning दोनों सेक्शन को हम लोग एक ही वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। इससे पहले अगर आप जितने भी शिफ्ट हुए हैं ALP technician 2018 के सारे शिफ्ट का सॉल्यूशन हम करवा करके इस चैनल पे अपलोड कर दिए हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो अवश्य ही देख ले, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करना आप लोगों के लिए, अगर आप ALP technician या फिर एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं 2024 में, में अपेयर होने वाले हैं एग्जाम में, तो अवश्य ही पैटर्न को जान ले कि किस तरह से आरआरबी क्वेश्चन पूछती है। तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगा अगर आप पीवाईक्यू को सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि हम आपको जो सॉल्व करवाते हैं काफ़ी ही बेसिक से बताते हैं और एग्जाम ओरिएंटेड वे में सॉल्व करने के तरीकों को बताते हैं, कैसे एग्जाम में आप कम से कम समय में सॉल्व कर सकते हैं। तो अवश्य ही चैनल को विजिट करें, सारे वीडियो को देख ले जिससे आपको हेल्पफुल हो। और अगर चैनल पर नए हैं चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर ले। और इस वीडियो में हम लोग मैथ के कुछ ऐसे सवाल पूछे गए हैं जो आपको दिमाग घुमा देगा। कुछ ऐसे सवाल हैं उसको हम लोग आसानी से सरल शब्दों में सॉल्व करके हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तो अवश्य ही वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मैथ सेक्शन को सॉल्व करेंगे, उसके बाद रीजनिंग वाले पार्ट को सॉल्व करेंगे। देखिए सबसे पहला सवाल हमारा मैथ का सिंप्लीफिकेशन का है, बहुत ही बेसिक सवाल है। देखिए क्या कहा गया है, इसको आप सिंप्लीफाई करके बताना है कितना इसका करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए सबसे पहले हम छोटी ब्रैकेट वाले सॉल्व करेंगे और इसके अंदर क्या है, बार है, इस बार को सॉल्व करेंगे। देखिए तेईस में अट्ठाईस कितना जाएगा इसका वैल्यू माइनस वन। अब देखिए छब्बीस, यहाँ भी माइनस है और यहाँ माइनस कितना हो जाएगा दोनों प्लस, मतलब इसका वैल्यू कितना जाएगा पूरे का वैल्यू ट्वेंटी सेवन। अब देखिए ये पच्चीस है माइनस ट्वेंटी सेवन कितना हो जाएगा माइनस दो, तो माइनस ये हो जाएगा पूरा माइनस दो और यहाँ भी माइनस लगा हुआ है तो क्या हो जाएगा प्लस दो, मतलब चौबीस प्लस दो मतलब तेईस माइनस चौबीस प्लस दो कितना हो जाएगा छब्बीस, तेईस माइनस छब्बीस कितना जाएगा माइनस का तीन, जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिया है। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट होगा, लेकिन आरआरबी ने मार्क किया है माइनस वन, जो कि बिल्कुल ही गलत है। करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर दो होना चाहिए। देखिए अगले सवाल को हम लोग सॉल्व करते हैं। त्रिकोणोमेट्री का बहुत ही बेहतरीन सवाल है। जैसे ही इस तरह के सवाल आपको एग्जाम में आए, आपको देखिए यहाँ पर टेन प्लस टेन दिया है, पावर कुछ भी हो, ये इक्वल टू दो दिया हुआ है, तो थीटा का वैल्यू क्या होगा, हमेशा फोर्टी फाइव ही होगा। मतलब अगर टी एन का पावर थीटा दिया है और टी का पावर एम थीटा दिया है और इक्वल टू दो है, तो हमेशा थीटा की वैल्यू 45 पुट करेंगे, ठीक है। तो थीटा वैल्यू कितना जाएगा यहाँ से आपका 45, इसमें आप 45 पुट कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। समझ रहे हैं हम क्या कहना चाह रहे हैं? जब कभी भी इस फॉर्मेट में हो तो थीटा की वैल्यू कितना हो जाएगा, 45 होगा, इसमें पुट कर लिए तो थीटा पे अगर सेक 45 वैल्यू कितना होता है, root under two, root two का, का पावर चार मतलब चार हो जाएगा, माइनस ये कितना हो जाएगा, रूट टू का स्क्वायर मतलब दो, मतलब चार माइनस दो कितना हो जाएगा, दो। ये तो आपका हुआ ट्रिक। अगर आपको ये अगर नहीं क्लिक करता है, अगर हम बेसिक से कैसे सॉल्व करेंगे तो देखिए बेसिक से भी इसको आप बहुत ही आसान तरीका है सॉल्व करने का। देखिए थोड़ा सा आप इसको सिंप्लीफाई कीजिए। देखिए आप इसमें क्या करेंगे, हम टेन स्क्वायर को कॉमन ले लेते हैं, टेन स्क्वायर थीटा कॉमन हो जाएगा, क्या बचेगा इसमें, tan square theta plus one is equal to कितना है, तो टू है, तो टू रहेगा ही। सिंपल है। देखिए आपको पता होगा टेन स्क्वायर थीटा मतलब one plus tan square theta की वैल्यू कितना होता है, सेक स्क्वायर थीटा। सिंपल है, मतलब इसको हटा के हम सेक स्क्वायर थीटा के बराबर है, मतलब सेक स्क्वायर थीटा इसको हम लिख सकते हैं। आपको पता है अगर one plus tan square theta is equal to कितना होता है, सेक स्क्वायर थीटा, तो टेन को भी अगर हम सेक में कन्वर्ट करना चाहें तो क्या लिखेंगे, sec square theta tan square के बदले में लिख सकते हैं माइनस वन इंटू ये सेक स्क्वायर थीटा तो है ही इज इक्वल टू हमारा टू है। अब देखिए इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो कितना हो जाएगा, सेक का पावर फोर थीटा और माइनस इंटू हो जाएगा कितना हो जाएगा, sec square theta is equal to two. हम इसको सिंप्लीफाई करके इतना ला सकते हैं और इसी का वैल्यू हमें निकालने के लिए इसका दिया गया है और ये इसके किसके इक्वल है, तो दो के इक्वल है, बिना कुछ किए हुए हम ऑप्शन नंबर दो मार्क कर सकते हैं। दोनों तरीका बता दिए आपको, जो सही लगे आप उससे आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा है, कहा गया है उनहत्तर की राशि जेसन और रूहाना में एक रेशियो दो में विभाजित की गई तो रूहाना को कितनी राशि मिलेगी। देखिए जेसन है और रूहाना है, अगर जेसन को एक मिलता है तो रूहाना कितना मिलेगा, दो। तो उनहत्तर रुपया में बांटना है तो क्या होगा, रूहाना का दो है, कितना आउट ऑफ दो प्लस एक मतलब थ्री, सिक्सटी नाइन है ये, सिक्सटी नाइन, ये कितना जाएगा आपका twenty three, twenty three into two कितना हो जाएगा फोर्टी सिक्स। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। अगला सवाल देखिए कहा गया है वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 20, 25, 35 और 40 से विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा, चौदह, उन्नीस, उनतीस और चौंतीस बचता है। तो देखिए जब किसी कभी भी इस तरह के सवाल आते हो आपके एग्जाम में, देखिए सबसे पहले क्या कहा गया है, अगर किसी संख्या को 20 से 25 से 35 से और 40 से विभाजित करते हैं तो क्रमशः 14, 19, 29 और 34 शेषफल बचना चाहिए। मतलब 20 से विभाजित करेंगे तो शेषफल 14 आना चाहिए, 25 से विभाजित करेंगे शेषफल 19 आना चाहिए। इस तरह से आपको दिया हुआ। सबसे पहले देखिए दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होगा, इक्वल होगा। देखिए 20 में से अगर 14 कीजिए कितना हो जाएगा 6, 25 में से 19 कीजिए कितना हो जाएगा 6, 35 में से छह माइनस एक उनतीस, मतलब सभी का डिफरेंस क्या है, शेषफल का डिफरेंस कितना है सभी में छह छह है। सबसे पहले क्या करते हैं, इस सभी का क्या करेंगे हम एलसीएम ले लेंगे, 20, 25, 35, सॉरी 35 है ये, 35 और 40 का एलसीएम ले लेंगे। जो हमारा एलसीएम आएगा, जो इस दोनों के बीच का डिफरेंस है शेषफल में, उसी को हम माइनस कर लेंगे और वही हमारा आंसर होगा। समझ गए हैं। इस तरह के सवाल में जो हमारा डिफरेंस हमेशा सेम ही रहेगा, जो डिफरेंस सेम होगा उसको हम माइनस कर लेंगे, जिससे हमको डिवाइड करना है उसका हम एलसीएम लेते ही लेते हैं, और जो डिफरेंस हमारा आएगा शेषफल में वो हम उसको माइनस कर लेंगे। सिंपल है। तो देखिए आप एलसीएम लीजिए, देखिए 20 और 40 का एलसीएम सिंपल है आपका 40 होगा। ठीक है, देखिए 40 हो गया। उसके बाद देखिए इसको लिखिए पाँच इंटू पाँच, ये हो जाएगा कितना, सात पाँच पैंतीस। तो देखिए 25, ये हो गया पच्चीस साते एक सौ पच्चीस, मतलब इस दोनों का एक सौ पचहत्तर, पच्चीस और पैंतीस का एलसीएम कितना हो जाएगा एक सौ पचहत्तर आपका एलसीएम हो जाएगा। एक सौ पचहत्तर और चालीस का आप एलसीएम लीजिए तो कितना हो जाएगा ये आठ इंटू पाँच, मतलब एक सौ पचहत्तर इंटू आठ कर लीजिए, यही आपका हो जाएगा एलसीएम। एक सौ पचहत्तर को आठ से मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना हो जाएगा आपका ये, ये हो जाएगा आपका साढ़े तीन सौ, दो गुना साढ़े तीन सौ मतलब चौदह सौ, चौदह सौ हो जाएगा इसका ये आपका एलसीएम। चौदह सौ ये हो जाएगा सभी का एलसीएम। चौदह सौ में से कितना माइनस करेंगे हम लोग, छः, चौदह में से छः माइनस करेंगे कितना जाएगा आपका तेरह सौ चौरानवे आपका आंसर होगा। सिंपल है, ऑप्शन नंबर चार, आप इस मेथड का उपयोग कीजिए, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट सवाल देखिए कहा गया है, किशन ने एक निश्चित गति से 120 किलोमीटर की दूरी दूरी की यात्रा साइकिल से की। यदि वह हर घंटे दो किलोमीटर धीमी गति से साइकिल चलाता है तो उसे अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचने में तीन घंटे का अधिक समय लगता है। तो किशन ने वास्तविक में साइकिल कितने किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलाई? तो देखिए 120 किलोमीटर की दूरी है, ठीक। तो अगर मान लेते हैं स्टार्टिंग में x किलोमीटर प्रति घंटे की समय से चलता है, ठीक है, इसको क्या लगेगा, टी टाइम लगता है। लेकिन क्या कर, कहता है आगे, अगर वह दो किलोमीटर अधिक, सॉरी दो किलोमीटर जो है अपना स्पीड धीमी कर ले, मतलब 120 बट्टे स्पीड कितना कर लेना है, x माइनस दो, तो पहले के कंपैरिजन में समय कितना लगता है, तीन घंटा अधिक लगता है। ये आपका एक तरह का इक्वेशन बना। अब कहा किशन ने वास्तविक में कितने किलो प्रति किलोमीटर घंटे की चाल से साइकिल चला रहा था। वास्तविक स्पीड मतलब एक्स माने है, तो इस एक्स का वैल्यू निकालना है। देखिए तो इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा। आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं करना है, करना क्या है आपको यहाँ पर ऑप्शन का हेल्प लीजिए और आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, देखिए आप पुट कीजिएगा बारह, तो यहाँ देखिए बारह माइनस कितना जाएगा, ये दो दस हो जाएगा, एक सौ बीस बट्टे दस माइनस एक सौ बीस बट्टे बारह। क्या दस के तीन के इक्वल है? नहीं आएगा। देखिए यहाँ पर कितना जाएगा आपका बारह, ये हो जाएगा आपका बारह, मतलब दोनों हो जाएगा आपका, सॉरी ये है, है आपका कितना, एक सेकंड, ये बारह है तो ये हो जाएगा दस, मतलब दो दो आ रहा है इक्वल, जो कि ऑप्शन नंबर एक आपका नहीं होगा। ऑप्शन नंबर दो इसी तरह से पुट कीजिएगा तो एक सौ बीस बट्टे कितना जाएगा आठ माइनस एक सौ बीस बट्टे दस, ठीक है, पंद्रह आठ कितना होता है एक सौ बीस और बारह, मतलब पंद्रह माइनस बारह कितना जाएगा आपका तीन आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर दो सेटिस्फाई कर रहा है। ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट आंसर होगा। सिंपल है, ऐसे आप सॉल्व करके अपना समय बचा सकते हैं। अगला सवाल देखिए कहा गया है किसी समचतुर्भुज के प्रत्येक भुजा की लंबाई 25 मीटर है और एक विकर्ण की लंबाई है 14 मीटर, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, एक बट्टे दो डी वन मतलब विकर्ण वन और विकर्ण दो, मतलब डायगोनल्स वन और डायगोनल टू जो होगा दोनों का मल्टीप्लाई को दो से डिवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपको रोम्बस का एरिया आ जाएगा। सिंपल है, हम इसको अब सॉल्व करिए। ये कहा गया है आपको रोम्बस है, एक भुजा आपको दे दिया है कितना है 25 मीटर का है, एक विकर्ण आपको दे दिया है 14 का है, दूसरे विकर्ण की लंबाई आपको निकालने होंगे। तो आपको पता है अगर मान लीजिए पूरा चौदह है तो कितना जाएगा, रोम्बस जो होता है मतलब समचतुर्भुज जो का जो डायगोनल होता है वह क्या होता है, हमेशा एक दूसरे को इक्वल इक्वल पार्ट में डिवाइड करता है, किस पे 90 डिग्री पे डिवाइड करता है। ठीक है, एक दूसरे को प्रतिच्छेद करता है 90 डिग्री, यहाँ मतलब समकोण एंगल बन रहा है। सिंपल है। देखिए तो आप देखिए अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, ये साइड आपका 25 है और ये 7 है, तो ये साइड आपका निकल जाएगा, ये कितना निकलेगा तो आप यहाँ से निकालेंगे तो कितना जाएगा, देखिए 25 24 और 7, ये क्या होगा ट्रिपलेट बनता है, या फिर से निकाल लीजिए 25 का स्क्वायर 25 का स्क्वायर मतलब 625 माइनस उनचास कितना जाएगा 576, जो कि यहाँ पर जाएगा 24। अगर ये 24 होगा तो पूरा विकर्ण कितना जाएगा आपको 48। सिंपल है, आप यहाँ से एरिया निकाल लीजिए, एक बटे दो, एक विकर्ण कितना है आपका, एक विकर्ण है 14, दूसरा विकर्ण कितना है 48। सिंपल है, अब इसको सात दूनी चौदह, अड़तालीस इंटू सात कितना हो जाएगा आठ सौ छप्पन का छः पाँच और अट्ठाईस पाँच तैंतीस, मतलब तीन सौ छत्तीस वर्ग मीटर आपका रोम्बस का एरिया आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। देखिए नेक्स्ट वाले सिंप्लीफिकेशन का है, इसको आप सॉल्व कीजिए, ठीक है। इसको सॉल्व किए सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, छोटी ब्रैकेट के अंदर जो भी पार्ट है इसको सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए आप यहाँ पाँच माइनस एक किया कितना जाएगा, चार प्लस तीन कितना जाएगा, ये हो जाएगा सात, ये हो जाएगा कितना नौ माइनस सात कितना जाएगा आपका दो, ये पूरा वैल्यू कितना जाएगा दो, और ब-, एक बट्टे दो है और ये पूरा वैल्यू दो, मतलब दो दो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा एक, मतलब पच्चीस माइनस एक कितना जाएगा आपका चौबीस। बहुत ही बच्चा वाला सवाल था। नेक्स्ट सॉल्व क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। कहा गया कुर्सी और मेज के मूल्य का अनुपात दिया है नौ रेशियो पाँच, यदि कुर्सी के मूल्य मेज के मूल्य से बयालीस सौ रुपया अधिक है तो मेज का मूल्य निकालना है। सिंपल है, चेयर और टेबल के रेशियो दे दिया गया है। देखिए अगर चेयर का अगर कॉस्ट नौ यूनिट है तो टेबल का कितना हो जाएगा पांच यूनिट है। दोनों का कहा गया है, देखिए कुर्सी का मूल्य क्या है मेज से बयालीस सौ रुपया अधिक, कितने का, कितने रुपया अधिक है यहाँ पर चार यूनिट, चार यूनिट की वैल्यू कितना दे दी है आपको बयालीस सौ रुपया। हमसे क्या पूछा गया है तो मेज का मूल्य मतलब टेबल का मूल्य निकालना है, मतलब पांच यूनिट का वैल्यू निकालना है। चार यूनिट का वैल्यू इतना दे दिया है तो पांच का वैल्यू कितना होगा, तो पांच यूनिट इक्वल टू कितना हो जाएगा बयालीस सौ बट्टे चार इंटू पांच। सिंपल है, इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो आपका आ जाएगा, देखिए ये हो जाएगा कितना इक्कीस सौ, ये हो जाएगा दो, इसको आप एक सौ पाँच, एक सौ पाँच, दस हजार कितना हो जाएगा पाँच सौ, फिर इसको डिवाइड कर लीजिए तो कितना हो जाएगा बावन सौ पचास। सिंपल है, बावन सौ पचास आएगा, ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट बात देखो कहा गया है how many student in the class play chess. देखिए स्टेटमेंट वन और दो के हेल्प से आपको ये बताना है कि कितने जो स्टूडेंट क्लास में है वह चेज खेलता है। तो देखिए कहा गया ओनली गर्ल्स प्ले चेज, तो क्या आप स्टेटमेंट एक के हेल्प से बता सकते हैं कितने स्टूडेंट चेज खेलता है, तो नहीं बता सकते हैं। आगे देखिए कहा गया है there are twenty girls and fifty boys in class. देखिए ना तो दो को हेल्प से भी नहीं बता सकते हैं, लेकिन अगर आप एक और दो को कंबाइन करते हैं तो क्या कहा गया है कि ओनली गर्ल्स जो है चेज खेलता है और कहा गया स्कूल में बीस गर्ल्स है, मतलब टोटल ट्वेंटी स्टूडेंट क्या है चेज खेलता है। सिंपल है, आंसर क्या होगा वन एंड टू अगर हम कंबाइंड करके आंसर देने के लिए सफिशियंट है। देखिए अगला सवाल में कहा गया है एक इमारत के शीर्ष से एक टावर के शीर्ष और पाद का उन्नयन कोण और अवनयन कोण साठ और तीस डिग्री है। यदि इमारत की ऊंचाई पांच मीटर है तो टावर की ऊंचाई ज्ञात करना है। देखिए एक इमारत, देखिए पहले आप एक टावर है, एक इमारत के शीर्ष से, देखिए एक इमारत यहाँ पर है, के शीर्ष से टावर के शीर्ष।
टावर के शीर्ष का उन्नयन कोण ये बनेगा आपका, उन्नयन कोण कितना दे दिया है, 60 डिग्री है। और पाद का अवनयन मतलब इसके जो जड़ है उसका अवनयन कोण ये बनेगा आपका, अवनयन कोण कितना दिया है आपका, 30 डिग्री है। ठीक, तो कहा गया है यदि इमारत की ऊंचाई, इमारत की जो ऊंचाई है वह कितना है, ये ऊंचाई हुआ, ये ऊंचाई हुआ कितना है, ये 5 मीटर है। तो पूछा क्या गया है हम लोगों से कि टावर की ऊंचाई क्या होगी वो निकालनी है। तो देखिए ये अगर 30 है तो ये भी कितना जाएगा, 30 है। तो देखिए अगर 30 के सामने में 5 है तो ये कितना जाएगा आपका, 60 डिग्री का एंगल बनेगा यहाँ पर आपका। ठीक है, तो 30 के सामने में 5 है तो 60 के सामने में क्या हो जाएगा, जो 30 के सामने में होगा उसका रूट अंडर 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे। मतलब इसका लेंथ कितना जाएगा, यहाँ से यहाँ तक का लेंथ 5 रूट अंडर 3 आ गया। अब देखिए इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, ये मतलब हो गया आपका 5 रूट अंडर 3। देखिए ये आपका 5 दिया हुआ है। ठीक है, देखिए अगर ये 5 रूट अंडर 3 यहाँ से यहाँ तक का है तो यहाँ से यहाँ तक का लेंथ भी क्या होगा, 5 रूट अंडर 3 होगा। ये किसके सामने है, 30 डिग्री के सामने है। तो 60 डिग्री के सामने क्या जाएगा, ये इसमें भी, ये भी इसमें भी क्या होगा, 5 रूट अंडर 3 में इसको रूट अंडर फिर से 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना जाएगा, 5 रूट अंडर 3 इंटू रूट अंडर 3, तो ये कितना हो जाएगा आपका 15 हो जाएगा। सिंपल है, तो ये हो जाएगा आपका 15, ये हो गया 5, ये हो गया टोटल टावर, तो कितना हो जाएगा 15 प्लस 5, यानी क्या हो जाएगा 20। सिंपल है, इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट होगा। देखिए यह सवाल बहुत ही बेहतरीन सवाल है, इस तरह के सवाल भी आरआरबी में पूछे जाते हैं, तो आप अवश्य ही इस तरह के सवाल का प्रैक्टिस अवश्य ही आप अपने घर पे कर ले ताकि आपको एग्जाम में इस तरह के सवाल में आप फंसे नहीं। तो देखिए सवाल में कहा गया है the table give the detail of the number of student in class 10 section A and section B who had taken the mid term and final exam. मतलब क्लास टेंथ के सेक्शन ए और सेक्शन बी के छात्र का डाटा दिया है, जिसमें से कहा गया है मिड टर्म और फाइनल एग्जाम में उसके डाटा दिया है, कौन कितने पास हुए हैं कौन कितने फेल हैं। हमारा क्वेश्चन कहा गया है what is the pass percentage in at least one of two exam for section A. मतलब सेक्शन ए में जो कहा गया है डाटा दिया गया स्टूडेंट है उसमें से कम से कम एक एग्जाम में पास होने वाले छात्रों का परसेंटेज कितना है। तो आप देखिए कहा गया टोटल नंबर ऑफ डाटा दिया गया है, total number of student who failed in both exam, मतलब दोनों एग्जाम है मिड टर्म और फाइनल टर्म, तो दोनों में से किसी में भी पास नहीं हुआ है वही छात्र कितने हैं 28।
Total number of student who failed in mid term, mid term में फेल हो गया लेकिन पास किसमें हो गया, फाइनल एग्जाम में पास हुआ है, मतलब एक एग्जाम में, मतलब एक में तो फेल है लेकिन एक में पास होगा, मतलब एक में कम से कम पास हुआ है, तो एक इसको हम ले लेंगे, चौदह हो गया ये। Total number of student who passed in mid term but fail in final में तो फेल कर गया लेकिन मिड मिड टर्म में पास कर गया है, मतलब कम से कम एक में पास किया है, तो ये हो जाएगा छह, इसको भी हम ले लेंगे। Total number of student who passed in both exam, मतलब कम से कम हमसे एक सवाल में क्या पूछा गया, एटलीस्ट वन, मतलब कम से कम वन और मैक्सिमम हम दो भी वाले लेना पड़ेगा, मतलब ये कितना जाएगा सिक्सटी फोर। कितने छात्र पास किए, तो ये कितना देखिए सत्तर और ये कितना हुआ चौदह, मतलब एट्टी फोर। एट्टी फोर छात्र क्या हुआ कम से कम एक एग्जाम में पास किए हैं। टोटल छात्र कितना हो जाएगा, तो एट्टी फोर तो ये हो जाएगा प्लस अट्ठाईस क्या हो जाएगा, ये हम छोड़ दिए हैं तो ये भी ऐड कर लेंगे, तो टोटल हमारा स्टूडेंट आ जाएगा। इसमें हम एट्टी फोर ऐड कर लेंगे, सॉरी ट्वेंटी एट ऐड कर लेंगे, कितना जाएगा एक सौ बारह। टोटल छात्र कितना जाएगा एक सौ बारह। कितना परसेंट हुआ वो हमें निकालना है। सिंपल देख काटिए इसको, चौदह से काटिए छः चौरासी और चौदह आठ एक सौ बारह, मतलब ये हो जाएगा तीन, ये हो जाएगा चार, मतलब तीन सौ बट्टे चार, मतलब कितना जाएगा सेवेंटी फाइव परसेंट होगा। ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। बहुत ही बेहतरीन सवाल था, उम्मीद करते हैं आप इसको समझ गए होंगे। अगर नहीं समझ में आया है तो अवश्य कमेंट करके आप अपना डाउट क्लियर करवा सकते हैं। देखिए इसी डाटाबेस एक और सवाल इसी शिफ्ट में पूछा गया है। नेक्स्ट सवाल को देखिए कि इसमें भी क्या है, सेम टेबल ही है, सिर्फ क्वेश्चन हमसे अलग पूछा गया है। पहले क्वेश्चन में क्या था कि सेक्शन ए में कितने छात्र हैं कम से कम एक एग्जाम में पास हुए हैं। सेकंड इसमें भी वही पूछा है, इसमें पूछा गया सेक्शन बी में कितने छात्र हैं जो कम से कम एक एग्जाम में पास किए हैं। तो सिंपल है, बारह प्लस सत्रह हो गया कितना उनतीस, उनतीस प्लस पचपन कितना जाएगा चौरासी। इसमें परसेंटेज निकालना है तो चौरासी हो जाएगा। टोटल कितना छात्र हो जाएगा इसमें तेईस और जोड़ लेंगे कितना जाएगा एक सौ सात। इसको परसेंटेज में आप कन्वर्ट कर लीजिए, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कीजिए, देखिए मतलब चौरासी सौ को एक सौ सात से आप डिवाइड कर लीजिए, कितना जाएगा आठ से नहीं लगेगा सात से लगेगा, कितना जाएगा सात सौ उनचास, सात सौ उनचास, नाइन्टी वन से शुरू हो जाएगा तो नाइन्टी वन नौ सौ दस, मतलब आपका हो जाएगा नौ से नहीं लगेगा आठ से लगेगा, सेवेंटी एट पॉइंट समथिंग आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिया है। ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट सवाल को देखिए, कहा गया है एक लंबवृत्तीय शंकु जिसके आधार की त्रिज्या, आधार की त्रिज्या उसकी ऊंचाई के बराबर है का आयतन एक गोले के आयतन के बराबर है। शंकु और गोले के, शंकु और गोले के त्रिज्या का अनुपात क्या है वो आपको निकालना है। तो शंकु देखिए, शंकु आयतन कितना होता है एक बट्टे तीन पाई पाई देखिए स्मॉल में हम लिखते हैं इसको लिए आर, और एच भी क्या होगा, रेडियस के इक्वल हो जाएगा, इज इक्वल टू फोर बट्टे थ्री होता है गोले का आयतन, फोर बट्टे थ्री पाई आर क्यूब, इसका आर अलग हुआ। देखिए फोर बट्टे थ्री पाई बट्टे थ्री पाई बट्टे थ्री हो जाएगा आपका कैंसिल, ये इधर कितना हो जाएगा आर क्यूब बट्टे इधर जाएगा कितना R cube is equal to इधर कितना बचेगा फोर। रेशियो निकालना है इसका, हम इस क्यूब रूट को इधर भेज देंगे तो कितना जाएगा रेशियो होगा कितना चार रेशियो वन, इस क्यूब रूट को इधर भेजेंगे कितना जाएगा फोर का क्यूब रूट रेशियो वन, ठीक है, फोर का cube root ratio one option number तीन में दिया है, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। बेसिक सवाल था, बेसिक फॉर्मूला से आपको सॉल्व करना था। अगला सवाल देखिए कहा गया है यदि द्विघात बहुपद k minus one x square plus k x plus one का एक शून्य माइनस तीन है तो के का मान क्या होगा। मतलब अगर हम जब इसमें x का वैल्यू अगर पुट करते हैं तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के इक्वल होगा। सिंपल है, इसमें आप x की वैल्यू पुट कीजिए तो कितना हो जाएगा k minus one minus three का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ minus three x plus sorry minus three k हो जाएगा। यहाँ पर x के जगह पे हम माइनस थ्री पुट कर रहे हैं, plus one is equal to ये जीरो के इक्वल हो जाएगा। अब इसको हम सॉल्व करने कितना हो जाएगा nine k minus nine minus three k plus one is equal to zero. ये कितना हो जाएगा, इधर जाएगा ये हो जाएगा आपका सिक्स के और ये जाएगा कितना माइनस आठ हो जाएगा कितना हो जाएगा प्लस आठ, मतलब ये हो जाएगा कितना थ्री, ये हो जाएगा चार, मतलब के वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, के का जो वैल्यू हो जाएगा आपका चार बट्टे तीन, के का वैल्यू चार बट्टे तीन आ रहा है जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया हुआ है। चेक कर लीजिए हम लोग कहीं गलत तो नहीं किए हैं। माइनस तीन हम पुट करना था तो देखिए के माइनस वन तो ये हो जाएगा प्लस का nine minus three k plus one is equal to zero, तो ये हो जाएगा आपका नाइन माइनस नाइन, ये हो जाएगा three k plus one is equal to zero, ये हो जाएगा आपका सिक्स के, सिंपल है सिक्स के, और ये हो जाएगा आपका माइनस एट, सिंपल है, हमने कहीं कोई गलतियां नहीं हुई है, मतलब के का वैल्यू कितना आ जाएगा चार बट्टे तीन ही आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया है, नौ की दो गलत है। ठीक है, आप भी चेक कर लीजिएगा, करेक्ट आंसर इसी, इसी मेथड से बनाना होता है, मतलब ऑप्शन नंबर तीन ही करेक्ट हो रहा है। देखिए अगले सवाल में कहा गया है, अगला सवाल में यदि सत्रह मीटर कपड़े का मूल्य सत्तर पूर्णांक पाँच बट्टे सात है तो प्रति मीटर कपड़े का मूल्य कितना है। मतलब सत्रह, मतलब एक मीटर का कॉस्ट कितना है वो निकाल। सत्रह मीटर का कॉस्ट कितना है ये दे दिया सतहत्तर पूर्णांक पाँच बट्टे सात। देखिए मल्टीप्लाई के साथ कितना जाएगा उनचास का नौ, चार सत्तर से उनचास, चार कितना जाएगा तिरपन प्लस पाँच बट्टे सात, मतलब ये हो जाएगा कितना पाँच सौ चौवालीस बट्टे सात। ये हो जाएगा एक मीटर का कॉस्ट निकालना है, इसको तो फिर से क्या कीजिए डिवाइड कर दीजिए, पाँच सौ चौवालीस बट्टे सत्रह इंटू सात। इसको सत्रह से देख कर सत्रह इक्यावन, सत्रह दूनी कितना हो जाएगा? चौंतीस, मतलब बत्तीस बट्टे सात क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर होगा। मतलब कॉस्ट पर मीटर कितना हो जाएगा? बत्तीस बट्टे सात। इसको ही पूर्णांक कन्वर्ट कर लीजिए, कितना होगा? चार पूर्णांक चार बट्टे सात। ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। देखिए हमारा अगला सवाल है पाइप और सिस्टर्न का। तो देखिए पहले कहा गया ए और बी दो पाइप है, एक साथ टंकी को आठ घंटे में भर देता है। एक साथ दोनों को पाइप को चालू कर देने के दो घंटे के बाद यदि बी को बंद कर दिया जाता है तो शेष टैंक ग्यारह घंटे में, यानी क्या होगा, शेष टैंक को भरने में ग्यारह घंटे लगते हैं। तो पाइप ए अकेले खाली टैंक को कितने घंटे में भरेगी? तो देखिए कहा गया है ए और बी जो है कुल काम कितना हो जाएगा, ए और बी मिलकर काम को आठ घंटे में कर देता है, तो काम कितना हो जाएगा, ए की क्षमता ए है और बी की क्षमता बी है, तो कितना हो जाएगा, ए प्लस बी इंटू आठ क्या होगा, टोटल हमारा कार्य हो जाएगा। देखिए यहाँ पर कहा गया है ए और बी को साथ में खोला जाता है, ए और बी साथ में टैंक को भरना स्टार्ट करता है, लेकिन क्या होता है दो घंटे तक भरता है, फिर क्या होता है बी को बंद कर देता है, सिर्फ अकेले ए भरता है कितने घंटे तक, तो इसमें कहा गया शेष टैंक ग्यारह घंटे में भर जाते हैं, मतलब दो घंटे चला, बाकी जो टैंक बचा हुआ है उसको ग्यारह घंटे में भर देता है। लेकिन ये हिंदी का लैंग्वेज है, लेकिन आप इसी को इंग्लिश में पढ़ेंगे तो कहा गया B is stopped after two hour, it will take total eleven hour. Total दे दिया यहाँ पर, टोटल जो है ग्यारह घंटे लगते हैं, मतलब दो घंटा पहले भर दिया था और जो है ग्यारह घंटे लगता है, मतलब सिर्फ नौ घंटे तक क्या है एक काम को किया। दोनों में डिफरेंस क्या है, यहाँ पर क्या है शेष टैंक मतलब ग्यारह घंटे, दो घंटे करने के बाद ग्यारह घंटे एक को लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर इससे सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर डेफर कर जाता है, लेकिन इंग्लिश वाले इसको सॉल्व करेंगे तो ऐसे सॉल्व आपको करना है। इंग्लिश वाला ही हम लोग लैंग्वेज को लेकर चलते हैं। देख सकते हैं आप आरआरबी कितने अपने जो कि लैंग्वेज में हिंदी में कुछ अलग लिखा है और लेकिन इंग्लिश में कुछ अलग लिखा है। तो आप लोग अपना देख करके जब भी एग्जाम में बैठेंगे दोनों साथ में खुलता है, हिंदी और इंग्लिश साथ में रहता है क्वेश्चन, तो हमेशा प्रेफर करें इंग्लिश वाले पार्ट को सॉल्व करने का। तो देखिए यहीं पे ही आप देख सकते हैं लैंग्वेज में अंतर है। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो ये जब कितना जाएगा आपको, ये हो जाएगा इलेवन, ये जाएगा two A plus nine A, eleven A minus eight A, कितना जाएगा आपको थ्री ए, ये आपका हो जाएगा three A is equal to ये हो जाएगा एट बी और ये कितना जाएगा टू बी, मतलब सिक्स बी। तो ए और बी का रेशियो कितना जाएगा, ए रेशियो बी, मतलब ए की क्षमता अगर दो है तो ए की क्षमता कितनी जाएगी, बी की क्षमता एक हो जाएगी। हमसे क्या पूछा गया, ए अकेले काम को कितने घंटे में, मतलब एक ए अकेले खाली टैंक को कितने घंटे में भर, क्षमता हो जाएगा इसका ए की क्षमता दो, टोटल काम कितना है ए प्लस बी, मतलब तीन इंटू आठ डिवाइडेड बाय टू, मतलब ये कितना जाएगा चार तिया बारह, जो कि ऑप्शन नंबर दो में दिया है। ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा।
देखिए अगला, देखिए कहा गया है एक कार चार घंटे में 240 किलोमीटर दूरी तय कर सकती है यदि इसकी चाल साढ़े बारह किलोमीटर प्रति घंटे की की दर से कमी की जाती है तो 450 किलोमीटर की दूरी तय करने में इसको कितना समय लगा वो आपको निकालने हैं। लेकिन आप देखिए हिंदी वाले मुंह कहा गया है, लेकिन अगर आप इंग्लिश में पढ़ेंगे इसी सवाल को तो कहा गया 350 किलोमीटर की दूरी को चार घंटे में तय करती है। समझ सकते हैं यहाँ पर फिर से आप देख सकते हैं हिंदी और इंग्लिश में दोनों में क्वेश्चन में डिफरेंस है। तो हम इंग्लिश वाले पार्ट को सॉल्व करेंगे। 350 किलोमीटर की दूरी चार घंटे में तय करती है, इसका स्पीड कितना जाएगा साढ़े तीन, मतलब एक सौ पचहत्तर बत्तीस दो किलोमीटर प्रति घंटा। आगे कहा गया है इसकी स्पीड को पच्चीस बट्टे दो किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से डिक्रीज किया जाता है, मतलब इसको लिख सकते हैं पच्चीस बट्टे दो। स्पीड कितना जाएगा दोनों का माइनस कर लेंगे कितना जाएगा एक सौ पचास, सॉरी एक सौ पचास बट्टे दो हो जाएगा इसका स्पीड, मतलब पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे का स्पीड हो जाएगा। कहा गया है चार सौ पचास किलोमीटर को दूरी तय करने में इस स्पीड से कितना टाइम लगेगा ये आपको निकालना है। सिंपल है, पाँच या पैंतालीस में तीन इंटू दो मतलब कितना जाएगा छः घंटे लगेंगे स्पीड, स्पीड से 450 किलोमीटर की दूरी तय करने में। देखिए अगला सवाल में कहा गया है एक शिव ने है शिव ने एक कमीज को आठ प्रतिशत हानि पर एक सौ चौरासी रुपया में बेचा, उसे पांच प्रतिशत लाभ प्राप्त करने के लिए कमीज को कितने में बेचना चाहिए। जैसे कि देखिए आठ परसेंट हानि पर कितना में बेचा है एक सौ चौरासी, मतलब बिरानवे परसेंट पे, बिरानवे परसेंट पे में का वैल्यू कितना है एक सौ चौरासी। हमें क्या निकालना है एक सौ पाँच परसेंट का वैल्यू, मतलब एक सौ पाँच यूनिट का वैल्यू निकालना है। बिरानवे का वैल्यू इतना है तो एक सौ पाँच का वैल्यू कितना होगा वो आपको निकालना है। तो एक सौ चौरासी बट्टे बिरानवे इंटू एक सौ पाँच, सिंपल है। अब इसको आप सिंप्लीफाई कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए ये जाएगा आपका फोर्टी सिक्स, दो ही से काट ले हैं, ये जाएगा कितना नाइन, ये हो जाएगा कितना दो। देखिए छियालीस दूनी कितना होता है बिरानवे होता है, मतलब दो इंटू एक सौ पाँच मतलब दो सौ दस, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। देखिए कहा गया है एक रेशियो पाँच के अनुपात को दशमलव में कैसे दर्शाया जा सकता है। एक बट्टे पाँच को आप दशमलव में कन्वर्ट कर दीजिए तो कितना जाएगा जीरो पॉइंट टू डिवाइड करना है एक को पाँच से, ऑप्शन नंबर तीन आपका करेक्ट होगा। बेसिक सवाल। देखिए इस सवाल को, यह बहुत ही बेहतरीन सवाल है, इस सवाल को आप सॉल्व कीजिए। देखिए कहा गया एक समबाहु त्रिभुज एबीसी है जिसकी भुजा क्या है छह सेंटीमीटर है। यदि एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त त्रिभुज के भीतर किनारों के साथ बना हुआ है तो वृत्त के केंद्र बिंदु डैश की भुजा वाला एक समबाहु त्रिभुज। देखिए इस क्वेश्चन को इंग्लिश में पढ़िए। If a circle of radius 1 centimetre is moving inside and along the side of the triangle, मतलब ट्रायंगल के इनसाइड में और इसके जो साइड के अलोंग में मूव करता है, then the locus of the centre of the circle is an equilateral triangle बन रहा है। इसके लोकस जो सेंटर है वह क्या है, इक्विलेटरल ट्रायंगल इस तरह से आपका बन रहा है। हम ये फिगर आप लोगों के ऑलरेडी ड्रॉ कर दिए हैं, ये क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है, हमने खुद ड्रॉ किया है। तो इस तरह से आपका ट्रायंगल जो हम बनाए हैं उसका आपका क्या निकालना है, साइड का लेंथ निकालना है। ये ए बी सी आपको ऑलरेडी पहले से दिया हुआ है, ए बी सी है जिसका साइड आपको पता है, यहाँ से यहाँ तक का साइड कितना है, 6 सेंटीमीटर का दिया हुआ है। आपको इसका साइड निकालने हैं। तो देखिए आपको पता है कि 1 सेंटीमीटर क्या है, जो सर्कल है उसका 1 सेंटीमीटर क्या है, उसका रेडियस है, ठीक है। और ये भी क्या है, इसका 1 सेंटीमीटर आपका ये रेडियस है। हमको क्या निकालना है, अगर यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस पता चल गया तो हम इसका साइड भी निकाल सकते हैं। तो देखिए आप पहले सबसे पहले देखिए आपको पता है इक्विलेटरल ट्रायंगल समबाहु त्रिभुज है, प्रत्येक एंगल कितना होता है, 60 डिग्री का होता है। और ये जो ड्रॉ कर किए हैं तो ये कितना जाएगा, इसको 30-30 डिग्री पे डिवाइड करता है। सिंपल है, बाइसेक्ट करेगा इस एंगल को 30 डिग्री पे। तो देखिए यहाँ पर एक 90 डिग्री का यहाँ पर एक एंगल बन रहा है, ये 90 डिग्री एंगल बन रहा है क्योंकि क्या है, ये टेंजेंट है, ये टेंजेंट है, टेंजेंट से कोई भी रेडियस इस पे आएगा परपेंडिकुलर तो ये 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। ये 30 डिग्री है, ये देखिए आप 30 के सामने कितना डिग्री एंगल, कितना साइड है, ये, ये रेडियस है तो ये कितना है, 1 है। अगर ये 1 है, ये 1 है तो 60 डिग्री के सामने कितना बनेगा इसका, root under 3 times, root under 3 ये बन जाएगा। समझ रहे हैं आप लोग कहाँ से कहाँ तक का लेंथ हो गया आपका, यहाँ से यहाँ तक का लेंथ कितना जाएगा, रूट अंडर 3। अगर इधर रूट अंडर 3 हो तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, रूट अंडर 3। देखिए यहाँ पर हम एंगल चेंज कर लेते हैं कलर, ये हो जाएगा आपका रूट अंडर 3, यहाँ पे भी ये भी हो जाएगा। हमें क्या निकालना है, इतना का वैल्यू। तो क्या होगा, अगर पूरा में से ये रूट अंडर 3 और रूट अंडर 3 हम माइनस कर देंगे तो हमारा ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है उसका साइड आ जाएगा। मतलब 6 minus 2 times of root under 3 कर लेंगे तो हमारा अंदर में जो इक्विलेटरल ट्रायंगल बना है उसका लेंथ आ जाएगा। देखिए समझ गए होंगे, ऑप्शन नंबर 2 आपका करेक्ट होगा। बहुत ही बेहतरीन सवाल था, सिर्फ आपका कॉन्सेप्ट क्लियर था तो आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए देखिए कहा गया है किसी थैले में लाल और हरे गेंद का अनुपात चार अनुपात नौ है, मतलब रेड बॉल और ग्रीन बॉल का अनुपात कितना है, चार अनुपात नौ है। यदि सात और लाल गेंद को थैले में शामिल कर लिया जाता है तो लाल और हरे का अनुपात, रेड और ग्रीन का अनुपात कितना हो जाता है, पाँच अनुपात पाँच अनुपात छः हो जाता है। तो थैले में हरी गेंदें कितनी है? तो देखिए इसमें क्या किया गया है, सात रेड बॉल को ऐड किया जाता है। रेड बॉल ऐड करने से ये जो सेकंड वाला जो रेशियो आया उसमें क्या होना चाहिए, हरे गेंद जो पहले था अभी भी क्या होगा उतना ही होगा। अगर पहले नौ रेशियो था तो अभी भी नौ रेशियो होना चाहिए। दोनों क्या करेंगे हम लोग, इक्वल करेंगे। दोनों इक्वल कैसे होगा, दोनों का एलसीएम कितना अठारह, मतलब इसको दो से मल्टीप्लाई, इसको तीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना जाएगा नया रेशियो, आठ रेशियो नौ, और ये कितना जाएगा पंद्रह रेशियो सॉरी आठ रेशियो अठारह, और ये कितना जाएगा आपका, ये पंद्रह रेशियो अठारह। सिंपल है। देखिए इसमें क्या है, सात सात बढ़ गया कितना, सात मिलाने के बाद मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितना जाएगा, एक यूनिट ही रहेगा। तो क्या पूछा गया, थैले में हरी गेंदे कितनी है, हरी गेंदे कितनी है, तो कितनी थे हरी गेंदे, एक का वैल्यू कितना है, देखिए सात यूनिट की वैल्यू कितना जाएगा, सात हमारा, सात हम ऐड किए तब तो सात बढ़ा, तो सात का वैल्यू सात ही हुआ, मतलब एक यूनिट का वैल्यू कितना जाएगा एक, मतलब अठारह यूनिट का वैल्यू कितना होगा, अठारह ही होगा। मतलब हरे गेंद की संख्या कितनी थी, अठारह थी। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। देखिए कहा गया है एक बैग में एक रुपीज, पांच रुपीज और दस रुपीज के सिक्के हैं। यह मानते हुए कि एक, पांच और दस रुपये के जो सिक्के हैं की संख्याएं क्या है, बराबर है, तो कहा गया बैग में कुल धन तीन सौ अड़सठ रुपया है, तो बैग में सिक्के की कुल संख्या कितनी है। तो मान लेते हैं सिक्के की संख्या कितनी है, एक्स है, एक्स रुपीज का एक है, एक्स रुपीज का पांच, मतलब पांच रुपीज का एक सिक्का है, दस रुपीज का एक सिक्का है, तो कुल कितना वैल्यू हो जाएगा, मतलब सिक्सटीन एक्स क्या जाएगा सभी का वैल्यू हो जाएगा। कुल मिलाकर कितना है थ्री हंड्रेड सिक्सटी एट। काट लीजिए सोलह दूनी बत्तीस, सोलह अड़तालीस, मतलब एक रुपये के सिक्के तेईस है, पांच रुपये के सिक्के तेईस है, दस रुपये के सिक्के कितने हो जाएगी तेईस, मतलब तेईस तेईस सभी सिक्के हैं, मतलब कितना हो जाएगा सिक्सटी नाइन। कुल सिक्के की संख्या कितनी हो जाएगी सिक्सटी नाइन होगी। देखिए ये बच्चे वाला सवाल है, भिन्न का जोड़ है, आपको सिंपल इसको सॉल्व करना है। पैंतीस हो जाएगा एलसीएम, सात चौका अट्ठाईस प्लस पाँच चौका बीस, मतलब अड़तालीस बट्टे पैंतीस। इसको आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट कीजिए, एक पूर्णांक तेरह बट्टे पैंतीस, जो कि ऑप्शन नंबर दो है। देखिए एक और बेहतरीन सवाल है, कहा गया है यदि एक घंटे घड़ी की घंटे वाली सुई 18 डिग्री घूमती है तो उस दौरान मिनट वाली सुई कितने डिग्री घूमेगी। देखिए आपको पता है एक घंटे जो है 12 घंटे में, जो 12 घंटे में घड़ी की जो घंटे वाली सुई कितने डिग्री घूमती है, 360 डिग्री घूमती है। मतलब एक घंटे में कितना डिग्री घूमता है, एक घंटे में कितना डिग्री घूमता है, तो आपको 30 डिग्री घूमता है। हमसे क्या कहा गया है, 18 डिग्री में कितने घंटे घूमेगा, तो एक बट्टे तीस इंटू अट्ठारह आवर कितना में घूमेगा, अट्ठारह डिग्री में घूमता है। ठीक है, इसको काटते छः पंचे तीस, छः त्रिक अट्ठारह, मतलब तीन बट्टे पाँच घंटे क्या है, अट्ठारह डिग्री में घूमता है। इसको हम क्या करेंगे, मिनट में कन्वर्ट कर देंगे। अब कहा गया उसी दौरान मिनट वाली सुई कितनी डिग्री घूमेगी, ये आपको निकालना है। आपको पता है अगर पूरा चक्कर लगाता है मिनट की सुई कितना में, साठ मिनट में, सात मिनट में तीन सौ साठ डिग्री घूमता है, एक मिनट में कितना डिग्री घूमेगा, छह डिग्री घूमेगा। एक मिनट में छह डिग्री घूमेगा। इसको हम मिनट में कन्वर्ट कर लेंगे, उसको हम छह से मल्टीप्लाई कर लेंगे, आ जाएगा आपका, मतलब इसको हम साठ से मल्टीप्लाई कर लीजिए, कितना जाएगा, तीन बट्टे पाँच इंटू साठ, यानी कितना जाएगा आपका ये बारह तिया छत्तीस, मतलब छत्तीस मिनट में मिनट की सुई कितने घंटे मतलब कितने डिग्री घूमेगी। आपको पता है एक मिनट में मिनट की सुई छः डिग्री घूमती है, छत्तीस मिनट में कितना डिग्री घूमेगी, छत्तीस इंटू छः मतलब दो सौ सोलह। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। बेसिक से हम सॉल्व किए, आसान तरीका से इसे भी आप बना सकते हैं। देखिए अगला सवाल कहा गया है, मतलब रीजनिंग का सवाल है कि सुबह एक्स और वाई एक पार्क में एक दूसरे की ओर चलते हैं, यदि वे मिलते हैं तो वह क्या है, वाई की, देखिए सुबह का समय होगा तो क्या होगा, अगर इधर देखिए, अगर इधर ईस्ट है, इधर वेस्ट है, इधर क्या जाएगा आपका नॉर्थ होगा, इधर साउथ होगा। सुबह के समय में कहीं परछाई किधर बनेगी, इस साइड में ही बनेगी, इस साइड में ही बननी चाहिए। जब कहा गया वे मिलते हैं तो वाई की, तो वाई की छाया एक्स के बाईं तरफ, मतलब इधर बनता है किसका छाया, वाई की छाया। तो एक्स का बाईं तरफ, एक्स अगर इधर मुख किया होगा तब इसका बाईं तरफ इधर होगा, मतलब एक्स की बाईं तरफ बनती, एक्स की दिशा में सामना कर रहा है, एक्स की दिशा में सामना कर रहा होगा, एक्स नॉर्थ की तरफ फेस कर रहा होगा। ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। देखिए कहा गया है select the odd figure out of the following series. देखिए इस सीरीज में कहा गया कौन सा ऑड है, तो देखेंगे आप ऑप्शन नंबर चार में सिर्फ क्या है, यहाँ पर दो स्क्वायर दिया गया और यहाँ है कंबाइंड किया गया, बस ओनली। तो ऑप्शन नंबर चार क्या है आपका अलग है। बाकी देखिए सभी में क्या होगा, सभी को एक एक साइड को मिला देंगे तो आप सभी क्या होगा, एक क्यूब बन जाता है। लेकिन ऑप्शन नंबर चार में क्या है, सिर्फ दो स्क्वायर दिया गया है, जिस कारण से ऑप्शन नंबर चार आपका ऑड हो जाता है। देखिए अगला सवाल में कहा गया यदि स्पून का अर्थ प्लेट है, प्लेट का अर्थ बॉल है और बॉल का अर्थ ग्लास है और ग्लास का अर्थ क्या है, स्पून है, तो पानी पीने के लिए क्या उपयोग में लाया जाता है। आपको पता है पानी पीने के लिए हम लोग ग्लास का उपयोग करते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन के हिसाब से पानी पीने के लिए हम ग्लास का मतलब यहाँ पर कहा गया स्पून है, मतलब हम पानी पीने के लिए स्पून का उपयोग करते हैं, मतलब पानी पीने के लिए स्पून का एक उपयोग किया जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही होगा। देखिए अगला सवाल में कहा गया इसमें ऑड कौन है, मतलब ग्रुप में जो उसे बिलोंग कौन नहीं कर रहा है वो आपको बताने हैं। तो देखिए।
सभी फिगर को देखिए, सभी क्या है सेम डायरेक्शन में, सेम जो भी डायरेक्शन में दिया है सभी सभी क्या है सेम डायरेक्शन में है। लेकिन देखेंगे आप ऑप्शन नंबर सी को तो देखिए दोनों सेम है लेकिन क्या एक दूसरे के क्या है अपोजिट में दिया गया। इस कारण से ऑप्शन नंबर तीन क्या हो जाता है, ऑप्शन नंबर सी एक दूसरे से क्या है ग्रुप में बिलोंग नहीं करते हैं। अब कहा गया ये फिगर किसमें एम्बेडेड है वो आपको बताने होंगे। तो देखेंगे आप ऑप्शन नंबर देखिए एक में तो कहीं ऐसा नहीं दे दिया गया है, ऐसा कहीं नहीं है जो कि ऐसे ऐसे, और देखिए ये आपको ऐसे दिया है और ऐसे क्या है कंबाइंड है। इस तरह का फिगर देखेंगे ऑप्शन नंबर दो में भी तो क्या है यहाँ पर देखिए कंबाइंड नहीं है तो ये एलिमेंट हो जाएगा। देखेंगे आप तीन में देखिए ये तो ऐसे दिया है लेकिन ये देखिए इधर आ गया है, लेकिन इधर इसको इधर जाना चाहिए तो वो भी नहीं होगा। देखेंगे ऑप्शन नंबर डी में देखिए ये दिया है, ये दिया है, ये दिया है, ऐसे करके जा रहा है और ये ये दो लाइन भी है तो ऑप्शन नंबर डी आपका इसके हिसाब से करेक्ट होता है। देखिए अगले सवाल में कहा गया तार्किक सवाल है, कहा गया भीषण शीतलहर के चलते सरकार ने तत्काल प्रभाव से सभी विद्यालयों को एक सप्ताह के तक बंद रखने का आदेश दिया है। मतलब शीतलहर के कारण सभी सरकारी विद्यालयों को या फिर जो क्या है उस कारण शीतलहर के कारण उसको बंद रखने की घोषणा की है। अनुमान में क्या सकता है शीतलहर क्या है एक सप्ताह तक जारी रह सकती है। एक सप्ताह के लिए छुट्टियाँ मिली है तो मतलब एक सप्ताह तक जारी रह सकती है, यह अनुमान बिल्कुल सही हो सकता है। सेकंड में कहा गया है चिंतित माता पिता अपने बच्चे को एक सप्ताह के बाद भी स्कूल शायद ही भेजे, ये बिल्कुल गलत है। मतलब ऑप्शन नंबर क्या है एक अनुमान निहित है। ठीक है, देखिए अगले सवाल को हम लोग देखते हैं। देखिए मिरर इमेज निकालना है। मिरर इमेज में क्या होगा, जो दायां है वो बायां चल जाएगा, मतलब देखिए ये वाला पार्ट क्या आ जाएगा इधर आ जाएगा, मतलब राइट साइड में आ जाएगा। देखिए कहाँ पर है तो इसमें देखिए राइट साइड में है, ये वाला फिगर ऊपर फेस कर है तो ऊपर फेस कर रहा है। एक ये भी है लेकिन देखेंगे ये अपोजिट कर दिया तो ये आपका नहीं होगा बी, सिर्फ आपका डी होगा, मतलब ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट हो जाएगा। देखिए सिलोक का सवाल है, कहा है कुछ कौवे मोर हैं, मतलब कुछ कौवे क्या है, कौवे को हम लोग क्या लिखते हैं क्रॉज सी लिखते हैं और मोर को पिकॉक लिखते हैं। ठीक है, अब कहा सभी मोर सभी पिकॉक क्या है बत्तख है, सभी पिकॉक क्या है बत्तख है, डी लिखते हैं। कुछ बत्तख क्या है कबूतर है, कुछ बत्तख का पार्ट वह क्या है कबूतर है, इसको हम पेंगुइन लिखते हैं, पी आई लिखते हैं। अब कहा गया निष्कर्ष में कहा है कुछ बत्तख कौवे हैं, कुछ डक कुक्स हैं, मतलब क्रो है तो वो क्रो है। देखिए कुछ डी सी के में भी है तो मतलब एक स्टेटमेंट तो आपका सही है। कुछ कबूतर मोर हैं, कुछ कबूतर कुछ पीकॉक पेंगुइन है तो नहीं है, दोनों अलग अलग सर्कल है, मतलब सिर्फ क्या है एक ही अनुसरण स्टेटमेंट एक ही अनुसरण करता है। अब देखिए इसमें कहा गया मिसिंग टर्म के स्थान पर क्या आएगा। देखिए यहाँ पर क्या है पाँच सौ उनतीस है, यहाँ पर कितना है चार सौ इकतालीस है। देखेंगे जब भी पाँच सौ उनतीस है इसका मतलब क्या होगा, ये तेईस का स्क्वायर है और ये किसका स्क्वायर है इक्कीस का स्क्वायर है, मतलब तेईस का स्क्वायर है, उससे पहले दो घटा देंगे तो इसका इक्कीस का स्क्वायर जाएगा। इसको देखेंगे तो किसका स्क्वायर है इकतीस का स्क्वायर है। यहाँ इकतीस का है तो दो माइनस करेंगे कितना चाहिए मिसिंग टर्म के स्थान पर, यहाँ पर उनतीस का स्क्वायर जो होगा वही आपका आंसर होगा, मतलब ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। देखिए ये कहा गया है रिलेशन से का सवाल है, कहा गया यू भी का पति है। देखिए फैमिली ट्री बनाते हैं, U is the husband of V, U क्या है, हस्बैंड ऑफ भी है। देखिए हम जेंट्स के लिए प्लस को लिखते हैं, लेडीज के लिए माइनस लिखते हैं, दोनों क्या है सेम जनरेशन में होगा। वाइफ हस्बैंड के इस साइन का हम लोग यूज करते हैं। तो यू क्या हस्बैंड है तो भी क्या हो जाएगा, लेडीज होगा और ये वाइफ है। V and W are daughter of X, देखिए भी और डब्ल्यू दोनों सेम जनरेशन का है, भी डब्ल्यू तो सेम लाइन में लिखेंगे। डब्ल्यू भी क्या है, लेडीज है, भी और W is daughter of X, X लिख देंगे। एक्स का जेंडर क्या है हमें अभी नहीं पता है। Y is the husband of, Y is the husband of X, यहाँ पर एक्स होना चाहिए, Y is the husband of X. तो देखिए यहाँ पर वाई क्या है, हस्बैंड है एक्स का, मतलब एक्स क्या हो जाएगा, लेडीज हो जाएगी। ठीक है, तो कहा क्या गया है, then Y is the dash of U. देखिए तो वाई क्या है, फादर इन लॉ होगा किसके, यू के, तो यू के फादर इन लॉ है। ठीक है, अगला ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। देखिए इसमें कहा गया मिसिंग नंबर के स्थान पर क्या आएगा। सबसे पहले हम सेट पैटर्न को जानेंगे किस तरह का पैटर्न है। तो देखिए यहाँ पर चार प्लस पाँच जोड़ेंगे तो ये नौ नंबर आ जाता है, लेकिन हमें यहाँ पता करना चाहिए ये कैसे आ रहा है। तो चार को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो बीस आ जाता है। इसी देखिए इसमें आठ को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो चौबीस आ जाता है। नौ में चार को मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर क्या आना चाहिए, छत्तीस होना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर चार में दिया। ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। देखिए इस सीरीज में कहा गया है how many such numbers are present in the numbers के पूछा गया present in the below arrangement which are immediately preceded by a consonant. Number के जस्ट पहले कॉन्सोनेंट आना चाहिए and immediately followed by a letter, इसके बाद एक लेटर आना चाहिए। देखिए सबसे पहले नंबर को देखते हैं, नंबर यहाँ पर एक पहला नंबर क्या है तीन, इसके पहले कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट नहीं है तो ये तीन को हम छोड़ देंगे। यहाँ पर देखिए चार है नंबर, चार के पहले कॉन्सोनेंट नहीं है। छः, छः के पहले कॉन्सोनेंट नहीं है। यहाँ देखिए इस चार, चार के पहले कॉन्सोनेंट है और इसके बाद कोई भी लेटर होगा चलेगा, मतलब एक चार ये फ्लो कर रहा है। यहाँ पर देखिए चार ये भी है, चार के पहले कॉन्सोनेंट है, इसके बाद कोई भी लेटर होगा चलेगा, ये भी चार चलेगा। उसके बाद देखिए दो के पहले कॉन्सोनेंट नहीं है, इस छह के पहले कॉन्सोनेंट नहीं है, मतलब दो ऐसा पैटर्न बन रहा है, मतलब ऑप्शन नंबर एक आपका करेक्ट होगा। देखिए अगला सवाल तार्किक सवाल है, कहा गया है सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए साल में दो बार डॉक्टरों के विशेष भर्ती अभियान चलाने की योजना बनाई है। पूर्व धारणाएं क्या हो सकती है, कई रिक्तियां हैं।
तो इस तर्क, तर्क में कई, कोई रिक्ति की जगह मतलब की बात नहीं की गई है, तो ये तो आपका बिल्कुल गलत हो जाता है। सेकेंड में देखिए कहा गया है, सरकार चाहती है कि ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ मिल पाएं, तो ये आपका बिल्कुल सही है। इसलिए क्या होता है, सरकार दो बार साल में विशेष भर्ती अभियान चला रही है, किसको, डॉक्टरों के लिए। ठीक है, तो दो आपका करेक्ट होगा। देखिए अगला सवाल में कहा गया है इसमें मिसिंग टर्म के स्थान पर क्या आएगा। देखिए गल्फ को लिखा गया इतना, तो वाइन को क्या लिखा जाएगा। देखिए यहाँ पर जी है, जी का प्लेस वैल्यू कितना होता है सात, सात में से दो माइनस कीजिए कितना हो जाएगा पांच, तो ये पांच आपको लिखा गया। देखिए यू का प्लेस वैल्यू कितना होता है इक्कीस, इक्कीस में से दो माइनस कीजिए कितना हो जाएगा उन्नीस। सिंपल है, सभी में क्या है दो दो माइनस किया गया। देखिए आप यहाँ पर डब्लू, डब्लू का प्लेस वैल्यू कितना होता है तेईस, तेईस में से दो माइनस करेंगे कितना हो जाएगा इक्कीस, तो इक्कीस आपका सभी में दिया हुआ है। नौ में से दो गया कितना हो जाएगा सात, दो सत्रह सभी में है। उसके बाद देखिए ये एन है, एन कितना चौदह, चौदह में से दो घटाएंगे कितना हो जाएगा बारह, तो बारह, तो बारह किस किस में है, ये दो और चार में है, तो इसको हो जाएगा माइनस। ये देखिए आप देखिए क्या है तीन तीन ई है, ई का प्लेस वैल्यू कितना होता है पाँच, पाँच में से दो हो जाएगा कितना हो जाएगा तीन, तो तीन वाला ऑप्शन सही होगा, मतलब ऑप्शन नंबर दो आपका करेक्ट होगा। देखिए देखिए कहा गया है यदि शब्द meet M E A T meet में किसी स्वर वॉवेल को का जो स्थान है नहीं बदला जाना है, लेकिन प्रत्येक व्यंजन जो कॉन्सोनेंट है को अंग्रेजी वर्णमाला के पिछले अक्षर से बदल दिया जाता है, ऐसा करने पर जो नए अक्षर बनेंगे उसके हेल्प से कितने मीनिंगफुल लेटर बना सकते हैं वो आपको बताने हैं। देखिए एम है तो एम एक कॉन्सोनेंट है, इससे पहले बारह लेटर से इसको बदल देंगे एम को, तो एम का जब क्या लिख लेंगे एल, वॉवेल को ज्यों का त्यों छोड़ेंगे और टी को क्या लिखा जाएगा एस लिखा जाएगा। इस लेटर चार लेटर है, इसके हेल्प से कितने मीनिंगफुल शब्द बन सकते हैं। तो देखिए आप होता है एक बन जाएगा आपका L A S C lace. Lace का मतलब क्या होता है, जो कि सूती कपड़ा से बना हुआ जालीदार कपड़ा होता है, एक लेस बन जाएगा। उसके बाद देखिए एक S S L E sale बन जाएगा और आपको S E A L sale, ये तीन लेटर आपके बनेंगे जो कि ऑप्शन नंबर तीन में दिया हुआ है। देखिए अगला सवाल में कहा गया है select the correct set that represent the Venn diagram, A B C को जो रिप्रेजेंट करता है। देखिए म्यूजिक, संगीत, खेल और शिक्षित लोग, क्या इस तरह से बना सकते हैं? तो नहीं बना सकते। डांसर, टीचर और काउच, देखिए काउच तो एक अलग ही है तो अलग इसका बनेगा। थर्ड में है मदर, फादर और फैमिली, देखिए एक फैमिली बनेगा, फैमिली में ही मदर और फादर होते हैं, या फिर मदर फादर मिलकर क्या होता है एक फैमिली बनता है। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर तीन आपका इसका करेक्ट होगा। अब देखिए इसका हेल्प से इसको वेन डायग्राम में ईगल, बर्ड और कैट को दर्शाना है। देखिए बर्ड जितने भी मतलब ईगल क्या है एक तरह का बर्ड ही है, लेकिन कैट क्या है अलग तरह का जानवर है। तो इस तरह से आपका फिगर बनेगा, ऑप्शन नंबर चार आपका करेक्ट होगा। देखिए यहाँ पर हॉर्स को पोनी लिखा गया है, तो तितली को क्या लिखा जाता है, तो कैटर पिलर लिखा जाएगा, मतलब हॉर्स के बच्चों को पोनी बोला जाता है तो कैटरपिलर पिलर बोला जाता है तितली के बच्चे को। इस तरह से आपको सारे सवाल हम लोगों ने कंप्लीट करवा दिए हैं, रीजनिंग के भी कंप्लीट हो गया, मैथ के भी कंप्लीट करवा दिए हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को अवश्य अवश्य ही लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।